अरे आप लोग तो कह रहे थे कि आप अखंड भारत बनाओगे, आसपास के सारे देशों को भारत में मिलाओगे। हाँ बिल्कुल, लेकिन जो पहले से भारत के हिस्से हैं मणिपुर और उत्तराखंड, उनको तो संभाल लो। क्या हुआ आपके डबल इंजन की सरकार को? क्यों नहीं वहां पर हिंसा रोक पा रहा डबल इंजन? क्यों, वहां क्या हो गया? कमाल है, आपको पता तक नहीं है, क्योंकि ऐसी खबरों पर ना मीडिया वाले बहस करते, ना ही आप लोगों को कोई व्हाट्सएप फॉरवर्ड आता। मैरी कॉम जैसी खिलाड़ी लाइव आकर रो चुकी हैं, फिर भी इतने हफ्ते से देश का एक छोटा सा हिस्सा, एक छोटा सा खूबसूरत सा प्रदेश मणिपुर जल रहा है, वो नहीं संभाला जा रहा सरकार से। करीब सौ लोगों की मौत हो चुकी है, बीएसएफ के एक जवान शहीद हो चुके हैं। सोचो हालात क्या हो चुके होंगे। बेकाबू भीड़ ने एक मां और बेटे को जिंदा जला दिया। भीड़, हर जगह लोगों को भीड़ में बदला जा रहा है, जिसके पास ना दिल है, ना दिमाग, ना इंसानी जज्बात, सिर्फ और सिर्फ दूसरों को मारने काटने का जुनून सवार है। भीड़, यही भीड़ मणिपुर में मासूमों की जान ले रही है और यही भीड़ उत्तराखंड के उत्तरकाशी में दूसरे धर्म के लोगों की दुकानों और मकानों पर हमला कर रही है, उन्हें शहर छोड़ने के लिए मजबूर कर रही है। आपको उत्तरकाशी दिख गया, आपको कश्मीर याद नहीं आया? याद आया, आया याद, याद आया कि जब कश्मीर में हुआ तब भी आप लोगों की सरकार थी, अब उत्तराखंड और मणिपुर में हो रहा है तब भी, लेकिन आप लोग सरकार से जवाब नहीं मांगोगे, क्योंकि आप लोगों की सोच समझ अक्ल खत्म हो चुकी है। आप लोग कश्मीर का बदला उत्तरकाशी में लोगे, औरंगजेब का बदला अब्दुल से लोगे, मुगलों का बदला मणिपुर में लोगे। फिर जो आज तुम लोग कर रहे हो उसका बदला कोई तुम्हारे बच्चों से लेगा। बस जलते रहना इसी तरह है, ना सरकार की कोई जवाबदेही, ना बेरोजगारी की चिंता, ना बढ़ते अपराध की चिंता, ना नौकरियों की चिंता, ना अर्थव्यवस्था की चिंता, ना साइंस की तरक्की। बस भीड़ बनाओ और सोनू का बदला मोनू से लेने के लिए निकल जाओ। तो क्या करें, सारे देश को कश्मीर बनने दें? हाँ, सारे देश को बचाने की जिम्मेदारी आप ही लोगों की है। पुलिस और सेना तो बैठकर मटर छीलेगी, पुलिस और सेना पर नहीं तो कम से कम मोदी और अमित शाह पर तो भरोसा कर लो, उनसे तो जवाब मांग लो। दिन रात जिनकी आरती उतारते रहते हो। मतलब सब काम सरकार करेगी, हमारी अपनी कोई जिम्मेदारी नहीं। हाँ, सारी जिम्मेदारी ये गरीब और मिडिल क्लास की है, सारी जिम्मेदारी बेरोजगार भीड़ की है। घर में माँ बाप इंतजार कर रहे हैं कि बेटा कब काम धंधा शुरू करेगा, कब कमा कर लाएगा, घर में कुछ सहारा लगाएगा। लेकिन उन्हें क्या पता, बेटा तो औरंगजेब का हिसाब करने के लिए इतिहास के सफर पर निकल चुका है। हाँ, बस खुद की चिंता करना, खुद के बच्चे, खुद का परिवार, खुद के माँ बाप, कभी देश और धर्म की चिंता मत करना। आप लोगों का खून पानी हो गया होगा, हमारा नहीं, गरम खून है। हाँ, सारी गर्मी तो आपके ही खून में उबाल मार रही है। अमित शाह का बेटा मस्त स्टैंड में बैठकर क्रिकेट एंजॉय करेगा। तुम्हारे नेताओं के बच्चे मस्त विदेश में जाकर बड़ी ऊंची ऊंची पढ़ाई करेंगे अंग्रेजी में। और तुम लोग अगर ऐसे ही चलता रहा ना तो याद रखना, उनके बच्चे तो ठीक हैं, बनेंगे बड़े बड़े अधिकारी, इंजीनियर, डॉक्टर, सीईओ, साइंटिस्ट, विधायक, सांसद, मंत्री, मुख्यमंत्री, प्रधानमंत्री। लेकिन आप लोगों के बच्चे, हमारे भाई जिनके हाथों में हथियार और तलवार थमाए जा रहे हैं, वो बनेंगे अपराधी, वो बनेंगे आतंकवादी।